मुलायम का अंतिम संस्कार आज सैफई में, घर के बाहर लंबी कतारें, पांच हजार लोग अंतिम दर्शन के लिए रात भर से खड़े, राहुल प्रियंका भी पहुंचेंगे। नमस्कार, मैं मीरा पांडे और आप देख रहे हैं द khabardar news. बाल संरक्षक मुलायम सिंह यादव का मंगलवार को अंतिम संस्कार होगा। नेताजी के अंतिम दर्शन के लिए पांच हजार से ज्यादा लोग रात भर से उनके घर के बाहर खड़े हैं। उनके पार्थिव शरीर को सुबह दस बजे से आखिरी विदाई के लिए यहां के मेला ग्राउंड के पंडाल में रखा जाएगा। दोपहर तीन बजे उनका राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। भारत जोड़ो यात्रा बीच में छोड़कर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी भी सैफई पहुंच रहे हैं। इसके अलावा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, पश्चिम बंगाल के सी एम ममता बनर्जी, बिहार के डिप्टी सी एम तेजस्वी यादव, सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर, जे डी यू नेता के सी त्यागी और यू पी कांग्रेस अध्यक्ष बृजलाल खाबरी भी अंतिम संस्कार में शामिल होंगे। बिहार के सी एम नीतीश कुमार का भी बारह अक्टूबर को सैफई आने का कार्यक्रम है। सोमवार सुबह हुआ था निधन। मुलायम सिंह यादव ने सोमवार सुबह आठ बजकर सोलह मिनट पर गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में अंतिम सांस ली। बिरासी साल के मुलायम सिंह करीब दो साल से ब्लड प्रेशर और यूरिन इन्फेक्शन जैसी बीमारियों से जूझ रहे थे। मुलायम सिंह यादव दो साल से बीमार चल रहे थे। मुलायम के निधन पर सरकार ने यू पी में तीन दिन का राजकीय शोक घोषित किया। सी एम योगी ने अखिलेश यादव और राम गोपाल यादव से फोन पर बात की और संवेदनाएं व्यक्त की। साथ ही सी एम योगी की अध्यक्षता में मंत्री परिषद की बैठक मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि दी गई। अंतिम दर्शन के लिए मुलायम का शव रखा जाएगा। बने रहें द khabardar news के साथ। धन्यवाद।